नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हिंदी यानी जो हिंदी लैंग्वेज है, अब यहाँ पर एक ऐसा आरोप लगाया जा रहा है दक्षिण राज्यों के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर कि उन पर हिंदी को थोपा जा रहा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि अभी हाल ही में एक रिपोर्ट पेश की गई और उस रिपोर्ट के पेश होते ही जो सदर्न स्टेट हैं हमारे देश के, उनका एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग या फिर कहूँ एंग्री वाला रिएक्शन सामने आया, जहां पर उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर ये कहा कि वो उन राज्यों के ऊपर हिंदी को थोप रहे हैं। तो इन तमाम बातों को हम जानेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ हम जानेंगे कि भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जो लैंग्वेज बोली जा रही है ऑब्वियसली वो हिंदी है, इसका कितना इंक्रीज हुआ है, यानी पिछले सालों में ये कितनी ज़्यादा बढ़ी है या फिर घटी है, दूसरी लैंग्वेज जो है वो भारत के अंदर वो कितनी ज़्यादा बढ़ रही हैं। और यहाँ पर हम बात करेंगे Three Language Formula, ये क्या है, इसको कैसे इम्प्लीमेंट करने की बात कर रही है गवर्नमेंट। बहुत सारी चीज़ें आपके सामने यहाँ पर आने वाली हैं। हिंदी के बारे में संविधान के संविधान में क्या-क्या लिखा हुआ है, कैसे इसको प्रमोट करने के ऊपर लिखा हुआ है, कैसे किसी राज्य की कोई ऑफिशियल लैंग्वेज डिसाइड होती है, इन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छे से जानने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, एक हमारे देश के अंदर एक कमेटी है, उस कमेटी का नाम है ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी, और इस कमेटी ने अपनी इलेवेंथ रिपोर्ट जो है वो पेश की। पेश किसको की? यहां पर पेश की गई प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति को ये रिपोर्ट जो है वो पेश की गई। जैसे ही ये रिपोर्ट जो है वो पेश की जाती है तो जो हमारे देश के जो सदर्न स्टेट हैं उन्होंने कहा कि भाई साहब हम हमारे ऊपर ये हिंदी जो है वो थोपी जा रही है। उन्होंने ऐसे आरोप यहाँ पर लगाने स्टार्ट कर दिए। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं कि ये जो रिपोर्ट है इसमें ऐसा बोला क्या गया है। तो यहाँ पर जो इस रिपोर्ट में रिकमेंडेशन या फिर कहूँ जो सिफारिश दी गई है उनके बारे में हम जानें तो बोला गया है कि जो हिंदी भाषी राज्य हैं, ध्यान से आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या बोला गया है, गैर हिंदी भाषी राज्य नहीं, जहां पर हिंदी भाषी राज्य हैं। कौन से ऐसे राज्य हैं जो हिंदी, हिंदी भाषी राज्य हैं उसको भी हम जानेंगे। कैटेगराइज कर रखा है हमारे देश में group A, group B, group B, group C, ऐसे करके जो है कैटेगराइज कर रखा, कैटेगराइज कर रखा है देश में राज्यों को कि भाई कौन से राज्य जो वो हिंदी के अंदर आएंगे और कौन से ऐसे राज्य जहां पर हिंदी को दूसरी भाषा के तौर पर माना जाता है, या फिर कौन से ऐसे राज्य हैं जहां पर 65% लेस जो है वो हिंदी को यूज करते हैं। इन तमाम चीज़ों को हम डिटेल में कवर करेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो हिंदी भाषी राज्य हैं तो वहां पर जो आईआईटी है, जो आईआईएम है, जो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, वहां पर जो आप एजुकेशन का जो मीडियम है वहां क्या होना चाहिए, हिंदी होना चाहिए। ये बात बोली। दूसरी बात यहाँ पर इस जो कमेटी है इसके द्वारा जो बोली गई या जो पैनल है इसके द्वारा जो बोली गई वो ये कि जो भारत के अंदर जो अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन है यानी कि जो प्रशासन है वहाँ पर जो आप कम्युनिकेशन है यानी बातचीत का जो आप कम्युनिकेशन का जो मीडियम यूज़ कर रहे हैं वो हिंदी होना चाहिए। यहाँ पर आप इंग्लिश के प्रयोग को कम करिए। या साथ ही साथ जो यहाँ पर रिकमेंडेशन दी गई कि राज्य जहाँ उच्च न्यायालय जहाँ पर जो कार्रवाई अंग्रेजी या फिर कहें कि एक रीजनल लैंग्वेज के अंदर की जाती है तो वहां पर आप हिंदी का अनुवाद भी उपलब्ध करा सकते हैं। मतलब कराना होगा ये नहीं, आप करा सकते हैं, आपके ऊपर है। यानी कि क्यों करवाना होगा, तो देखिए इसलिए करवाना होगा या फिर कहेंगे ये क्यों आ, मतलब सिफारिश दी गई कि आप वहां पर हिंदी का अनुवाद भी उपलब्ध करा सकते हैं। तो ऐसा बोला गया है कि जो दूसरे अपने जो राज्य हैं वहां पर जो हाई कोर्ट्स हैं उनके द्वारा कोई भी अक्सर फैसला दिया जाता है तो उन फैसलों को दूसरे राज्य के हाई कोर्ट के द्वारा रेफरेंस में ले लिया जाता है, तो वहां पर इसमें हेल्प मिल सकती है अगर आप उसको हिंदी में अगर उपलब्ध करवा के रखेंगे तो। और यहाँ हम जाने जो उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, हरियाणा, राजस्थान, यहाँ की जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं यानी कि जो लोअर कोर्ट्स हैं तो वहाँ पर पहले से ही हिंदी उपयोग की जा रही है। तो ये आपके सामने एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी। अब जान लेते हैं इसके अलावा इस पैनल ने और क्या-क्या रिकमेंडेशन दिए हैं। देखिए, हिंदी भाषी राज्यों में केंद्र सरकार के जो अधिकारी हैं या जो अन्य कर्मचारी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, यानी कि जो सेंट्रल एम्प्लॉय हैं, जैसे कि मैं एक सेंट्रल एम्प्लॉय हूँ रेलवे में काम करने वाला, और या फिर अन्य कर्मचारी हैं, उनके द्वारा हिंदी में उपयोग को उनकी वार्षिक यानी कि एनुअल परफॉर्मेंस असेसमेंट रिपोर्ट उसमें वहां पर उसको दर्शाया जाएगा। यानी एक तरीके से उनको देखा जाएगा किसने ज़्यादा हिंदी यूज़ की है, हिंदी यूज़ की है तो भैया थोड़ा बहुत उनको प्रोत्साहन या फिर कुछ आगे बढ़ने के चांस ऐसा कुछ कर सकते हैं, गवर्नमेंट ऐसा कहना चाह रही है। और इस कमेटी को ये जिम्मेदारी है, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो आधिकारिक यानी ऑफिशियल कम्युनिकेशन है वहां पर आप हिंदी को बढ़ावा दीजिए। और जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन के साथ साथ आप जो डॉक्यूमेंटेशन है, इनविटेशंस हैं, वहां पर जो लैंग्वेज यूज हो रही है आप उसको सरल बनाइए। सरल कैसे बनाएंगे? सरल ऐसे बना सकते हैं कि आप अंग्रेजी को कम कर दीजिए, हिंदी को बढ़ा दीजिए। और जो सरकारी नौकरियां हैं वहां पर आप हिंदी का जो नॉलेज है उसको भी अनिवार्य वहां पर किया जाएगा। ये जो है रिकमेंडेशन के द्वारा बोली गई है। अभी आपने जो देखा हो SSC हो गया या फिर रेलवे हो गया, तो यहाँ देखेंगे तो रेलवे में तो देखिए इंग्लिश आती ही नहीं है, SSC में जो है वो इंग्लिश आती है। तो रेलवे के अंदर इंग्लिश आती नहीं है, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि आप हिंदी को भी कर लीजिए, शायद SSC में भी करने को बात ऐसी आ जाए। देखते हैं आने वाले टाइम में ऐसे क्या होगा, ये मैं अपनी तरफ से एक अनुमान लगा रहा हूँ। अब यहाँ पर जो इसने रेफरेंस और रिकमेंडेशन दे दी तो ये क्या सभी राज्यों के ऊपर लागू होगा? ऐसा नहीं है, सभी राज्यों के ऊपर जो ये रिकमेंडेशन लागू नहीं होने वाली है। तो देखिए, एक तमिलनाडु और जो केरल है या फिर इन जैसे जो राज्य हैं उनको छूट दी गई है। वो छूट कैसे दी गई है? हमारे देश में एक जो एक्ट है, एक मिनट इसको दूसरा कलर कर लेते हैं, हाँ, द ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963, एक है the rule and regulation of the act 1976। ये जो रूल्स हैं या फिर कहीं जो एक्ट हैं, इन एक्ट के द्वारा जो स्टेट हो गया, तमिलनाडु हो गया, जो केरल हो गया, इनको छूट दी गई है कि आपके ऊपर ये सब चीजें लागू नहीं होंगी। तो लागू किन के ऊपर होंगी? जो हमारे देश में जो श्रेणी या जो कैटेगरी ए के अंदर आते हैं उन राज्यों के ऊपर ये सारी चीजें जो है वो लागू की जाएंगी। कैटेगरी ए के अंदर कौन कौन से राज्य आते हैं? कैटेगरी ए के अंदर आते हैं बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। और केंद्र शासित प्रदेशों में यानी कि यूनियन टेरिटरीज के अंदर अगर हम बात करूं, दिल्ली और अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसके अंदर आ जाते हैं। जो कैटेगरी बी है या ग्रुप बी है उसके अंदर कौन कौन आते हैं? गुजरात आता है, महाराष्ट्र आता है, पंजाब आता है और जो यहाँ पर यूनियन टेरिटरी के अंदर चंडीगढ़ आ जाता है, दमन एवं दीव और दादर व नगर हवेली इसके अंदर आ जाते हैं। और दूसरे जो अन्य कैटेगरी जो यहाँ पर की गई है उसको कैटेगरी या श्रेणी सी, सी कहा गया है, उसके अंदर जहां पर 65% लेस यानी सिक्सटी पैंसठ परसेंट से भी कम जो है वो हिंदी का यूज किया जाता है, उसको श्रेणी सी के अंदर रखा गया। तो ये जितनी भी रिकमेंडेशन दी गई हैं वो सारी की सारी रिकमेंडेशन जो है वो ग्रुप सी, ग्रुप ए या फिर श्रेणी ए या कैटेगरी ए के अंदर जो है जितने भी राज्य आने वाले हैं उनके ऊपर यह लागू होगी और शत प्रतिशत जो है वो चीजें वहां पर लागू की जाएंगी। समिति ने जैसे सुझाव दिया है कि जो श्रेणी ए है वहां पर राज्यों में हिंदी का शत प्रतिशत प्रयोग करने का प्रयास किया जाए, ये साफ बोला गया। और यहाँ पर बोला गया कि श्रेणी ए के अंदर जो राज्य हैं जहां पर आईआईटी आ रहे हैं, जहां पर केवी यानी केंद्र विश्वविद्यालय आ रहे हैं, तो वहां पर जो शिक्षा का जो माध्यम है, जो एजुकेशन का जो मीडियम है वो हिंदी होना चाहिए। जबकि जो अन्य राज्य वहां पर आप अपनी रीजनल लैंग्वेज का यूज कर सकते हैं या फिर वहां पर वो कर भी रहे हैं। और इस समिति के अनुसार सरकारी विभागों में भी हिंदी का प्रयोग जो है वो बढ़ाया जाए। वहां पर जैसे कि रक्षा और गृह मंत्रालय हो गए, वहां पर हिंदी का प्रयोग जो है वो शत प्रतिशत है। लेकिन शिक्षा मंत्रालय की अगर हम बात करूं, एजुकेशन मिनिस्ट्री की अगर मैं बात करूं, वहां पर अभी तक उस स्तर तक हम नहीं पहुंच पाए हैं। भाषा का उपयोग का आकलन करने वाली एक समिति के कुछ मानदंड हैं, जैसे कि देखिए दिल्ली विश्वविद्यालय, जामिया मिलिया इस्लामिया, BHU, AMU सहित कई जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है वहां पर हिंदी का प्रयोग जो केवल 25 से 35% होता है, जबकि इसे कितना होना चाहिए था? शत प्रतिशत, यानी 100% इसे होना चाहिए था और है कितना? 25 से 35%। ये जो रिकमेंडेशंस हैं वो दी गई हैं इस कमेटी के द्वारा, द ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी के द्वारा ये रिकमेंडेशन दी गई है और इसका विरोध बहुत जोर शोर से चल रहा है। अब इस कमेटी के बारे में जान लेते हैं। जो ये कमेटी है ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी, ये कब बनाई गई, ये अपनी रिपोर्ट कैसे प्रस्तुत करती है, किसको प्रस्तुत करती है। तो देखिए, राजभाषा पर संसदीय समिति, इसका गठन हुआ था 1976 में और गठन किसके आधार पर किया गया था? सेक्शन 4 है द ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963, यानी राजभाषा अधिनियम की धारा जो है 4 के तहत जो है इसकी समिति यानी इस कमेटी का गठन किया गया था। संविधान के आर्टिकल 351 के द्वारा जो अनिवार्य रूप से हिंदी को एक्टिव तौर पर आप प्रचार करेंगे, साथ ही साथ आधिकारिक यानी ऑफिशियल कम्युनिकेशन में हिंदी का उपयोग जो है वो इसका बढ़ावा यहाँ पर दिया जाएगा। ये सब चीजें की जाएंगी किसके द्वारा? आर्टिकल 51 यानी आर्टिकल 351 के द्वारा जो संविधान में है, यानी संवैधानिक रूप से हिंदी को बढ़ावा दिया जाएगा, ये बात बोली गई है। और इस समिति ने, इस कमेटी ने अपनी पहली जो रिपोर्ट है वो 1987 में जो प्रस्तुत की। अभी कौन सी आई है? 11th, ध्यान रखना इस चीज को। समिति का जो गठन है और उसकी अध्यक्षता जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा किया जाता है। 1963 के अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार इसमें जो है वो 30 सदस्य होंगे। इन 30 सदस्यों में 20 जो है वो सांसद होंगे यानी कि लोकसभा के सदस्य होंगे, और 10 जो है वो राज्यसभा के जो है वो सदस्य होंगे, यानी दोनों को ही सांसद कहा जाता है, यानी लोकसभा के जो सदस्य हैं यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और राज्यसभा के को भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही कहा जाता है। यहाँ पर जो है वो 10 जो है वो राज्यसभा से आएंगे, 20 जो है वो लोकसभा से आएंगे। और ये जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जो समिति है, ये जो ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी है, ये अपनी जो रिपोर्ट है, दूसरी जो पार्लियामेंट कमेटी होती है, जो जैसे कि पार्लियामेंट कमेटी होती है वो अपनी रिपोर्ट जो है वो पार्लियामेंट में प्रस्तुत करती है, लेकिन ये जो कमेटी है वो अपनी रिपोर्ट जो है वो किसको प्रस्तुत करेगी? वो प्रेसिडेंट को यानी कि राष्ट्रपति को ये अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। फिर राष्ट्रपति क्या करेंगे, इस रिपोर्ट को संसद में लेके जाएंगे, संसद में वहां पर इसको सब, उनके सबके सामने रखेंगे, फिर वहां पर संबंधित राज्यों में या सरकारों को ये रिपोर्ट जो है वो भेजी जाएगी। तो यहाँ पर सबसे बड़ा डिफरेंस ये आ जाता है अदर कमेटीज के और इस द ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी के बीच में। अब बात कर लेते हैं हमारे देश में जो दूसरी जो जो लैंग्वेज है उसको बढ़ावा देने के लिए या हिंदी को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने क्या-क्या प्रयास किए। एक Three Language Formula या फिर कहीं कोठारी आयोग जो है या कोठारी कमीशन 1968, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर भी इस Three Language Formula को भी प्रमोट करने की बात बोली गई है। Three Language Formula क्या है? देखिए, पहली जो लैंग्वेज होनी चाहिए वो बच्चे की वो होनी चाहिए मातृभाषा में। दूसरी जो लैंग्वेज यहाँ पर बोली गई है वो होगी, अगर आप हिंदी भाषी राज्यों में से आते हैं तो आप क्या होंगे, या तो अंग्रेजी सीखेंगे या फिर आप आधुनिक भारतीय भाषाएं, यानी आधुनिक भारतीय भाषाएं जो हमारे यहाँ पर देश में 22 भाषाएं हैं उसके अंदर में आप कोई एक भाषा यहाँ पर सीखेंगे।
ये हिंदी भाषी राज्यों के लिए। गैर हिंदी भाषी राज्यों में क्या होगा? गैर हिंदी भाषी राज्यों में या तो वो अंग्रेजी सीखेंगे साथ ही साथ, या फिर वो हिंदी सीखेंगे, इनमें से हो जाएगी। तीसरी भाषा में क्या होगा? तीसरी भाषा में होगा कि जो हिंदी भाषी राज्य है वहां पर या तो अंग्रेजी चलेगी या हिंदी भारतीय, हिंदी मतलब कि आधुनिक भारतीय भाषा चलेगी। और जो गैर हिंदी भाषी राज्य होंगे वहां पर क्या है कि अंग्रेजी और साथ ही साथ इसके साथ के अलावा क्या होगा, आधुनिक भारतीय भाषा। पहले क्या था, हिंदी था, लेकिन अब हिंदी को हटा के यहाँ पर कर दिया गया कि आप भारत की कोई भी आधुनिक भाषा को वहां पर सीख सकते हैं। तो ये Three Language Formula जो है वो काफी टाइम से गवर्नमेंट इसको प्रचार प्रसार कर रही है, लेकिन ये अभी तक सफल नहीं हो पाया है। लेकिन वही जो गवर्नमेंट की जो नीति आई है या न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020 में, जहां पर हिंदी, संस्कृत और जो रीजनल लैंग्वेज है उनको बढ़ावा देने का प्रयास किया गया। और एनईपी का जो मानना है यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो मानना है कि कक्षा 5 से लेकर कक्षा 8 तक मातृभाषा या कि यानी कि जो क्षेत्रीय भाषा है, रीजनल लैंग्वेज है, वहां पर एजुकेशन का मीडियम वही होना चाहिए। और एनईपी यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर ही बहुभाषावाद या राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए ये जो Three Language Formula है इसके ऊपर जोर देने का निर्णय लिया गया है। बहुत टाइम से आप देखिए कोठारी आयोग है, कोठारी आयोग ही नहीं था, इससे पहले भी बहुत टाइम पहले भी जो है Three Language Formula को बढ़ावा देने की बात की गई थी। अब अन्य क्षेत्रीय भाषाओं की तुलना में अगर मैं हिंदी की अगर स्थिति यानी उसका स्टेटस अगर मैं जानूं कि हिंदी का यूज बढ़ा है घटा है, दूसरी किसी लैंग्वेज का यूज बढ़ा है घटा है, वो कितना है, तो देखिए एक रिपोर्ट आई थी linguistic census as per the 2011 linguistic census, जहां पर यह बोला गया कि भारत के अंदर 121 मदर टंग हैं और हमारे देश में 52.8 करोड़ जो लोग हैं या फिर कहें 43.6% आबादी जो है वो हिंदी को अपनी मातृभाषा घोषित किए हुए हैं। और 11%, 11% आबादी ऐसी है जो हिंदी को अपनी दूसरी भाषा के रूप में जानते हैं। अब, अब इनको अगर टोटल करते हैं तो 55% आबादी हो गई भारत के अंदर जो हिंदी को एक तो सीधे तौर पे अपनी मातृभाषा के अंदर मान रखा है और साथ ही साथ उनके अंदर वो लोग आ गए जो इन्होंने दूसरी भाषा में हिंदी को वो जानते हैं। तो 55% ऐसी आबादी है भारत के अंदर जो हिंदी को अच्छे से जानती है। वहीं अगर मैं बात करूं 9.72 करोड़ लोग हैं, यानी कि भारत की जनसंख्या का 8% ऐसी जनसंख्या है जो बांग्ला यानी भारत की दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली जो लैंग्वेज है वो इसका यूज करते हैं। बांग्ला, मलयालम, उर्दू इन भाषाओं के यूज में गिरावट आई है, लेकिन हिंदी और पंजाबी बोलने वालों की संख्या में वृद्धि हुई है, इंक्रीज हुआ है। 1971 से लेकर 2011 के बीच में हिंदी बोलने वालों की संख्या 2.6 गुना बढ़कर यानी 2.5 गुना से भी ज्यादा बढ़कर 20.2 करोड़ थी 1960, 1971 में और 2011 में ये बढ़ गई आपके सामने 52.8 करोड़। बहुत ज़्यादा ये संख्या हम कहेंगे कि बढ़ रही है और आने वाले टाइम में ये और भी बढ़ेगी। अब ये किया क्यों जाता है? देखिए हमारे देश में आप देखते हो कि थोड़ी दूर तक चलते हैं तो हमारे यहाँ पर लैंग्वेज बदल जाती है, कल्चर बदल जाते हैं। तो एक मीडियम ऐसा होना चाहिए कि सभी जो लोग हैं उस लैंग्वेज के थ्रू अपनी कम्युनिकेशन जो है या फिर अपने विचार जो है वो आदान प्रदान कर सकें। ये सब चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। तो हिंदी का कोई कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस है या नहीं है? देखिए हमारे देश के अंदर एक अनुसूची यानी कि जो एट स्केड्यूल है उसके अंदर बोला गया है कि 22 अधिकारी की यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज, हमारे देश में 22 ऑफिशियल लैंग्वेज, अगर कोई भी राज्य चाहता है कि वो हिंदी के अलावा तमिल को अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज बनाना चाहे तो वो बना सकता है क्योंकि वो ऑफिशियल लैंग्वेज है। कोई भी राज्य वो कर सकता है ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर इन 22 में से अपनी कोई ऑफिशियल लैंग्वेज वो चुन सकता है। अब आर्टिकल 351 में बोला गया है कि हिंदी भाषा को विकसित करने और इसके प्रसार का प्रावधान करता है, यानी संविधान में ये बात बोली गई है कि हिंदी को डेवलप किया जाए, मतलब कि इसका प्रमोट किया जाए, और ताकि क्या हो कि भारत की जहां पर एक मिश्रित आप संस्कृति देखते हैं, कल्चर देखते हैं, तो वहां पर सभी के लिए जो अपने विचार हैं, अपनी जो कुछ भी थॉट्स हैं वो कहना चाहते हैं, अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, उनके उनके माध्यम के लिए क्या है वो हिंदी जो है वो काम कर सके। वहीं अगर हम बात करें आर्टिकल 348 उसका क्लोज टू जो प्रोवाइड करता है गवर्नर को पावर कि वो किसी भी स्टेट में कंसेंट यानी कि आज्ञा लेनी पड़ेगी प्रेसिडेंट से, उनकी अनुमति लेनी पड़ेगी, तो वो क्या होगा किसी भी स्टेट में हिंदी लैंग्वेज या और भी अदर लैंग्वेज को वो यूज कर सकते हैं ऑफिशियल पर्पस के लिए स्टेट के अंदर, चाहे वो हाई कोर्ट्स की प्रोसीडिंग हो उसके अंदर, या फिर वो कोई भी जजमेंट सुनाना हो या भी कोई ऑर्डर पास करना हो, इन सब चीज़ों में इंग्लिश के अलावा भी वो क्या है दूसरी भाषा का यूज कर सकते हैं। वहीं आर्टिकल 343 का क्लोज वन कहता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India, हिंदी जो है वो देवनागरी इसकी स्क्रिप्ट है, उसको ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो यूनियन उसको यूज करेगा। तो ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है, पूछ लिया जाता है कि ऑफिशियल लैंग्वेज को कौन से आर्टिकल के तहत यूज किया जाता है। तो ऑफिशियल लैंग्वेज है, यहाँ आपको ध्यान रखना आधिकारिक भाषा है, मदर टंग हम नहीं कह सकते इस चीज को, ठीक है। अब राजभाषा अधिनियम 1963 उसका सेक्शन है सेवन, उसके तहत सेम यही है हमारे सामने। ये अगर मैं बात करूं आर्टिकल 348, इसमें भी यही बात बोली गई है कि अंग्रेजी के अलावा किसी राज्य में अगर हिंदी या फिर कोई भी अन्य ऑफिशियल लैंग्वेज का यूज करना है तो भारत की राष्ट्र भारत के राष्ट्रपति की सहमति से जो उस राज्य का जो राज्यपाल है वहां पर, मतलब राष्ट्रपति से सहमति ले ली, तो वहां पर जो हाई कोर्ट्स हैं वहां पर भी हिंदी या फिर अन्य जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उनका यूज़ कर सकते हैं, और उनके सारे जो ऑर्डर हैं या फिर जो उनके भी कोई निर्णय हैं उन सबको क्या है उस लैंग्वेज के अंदर मतलब कन्वर्ट कर दिया जाएगा, चाहे वो हिंदी हो या फिर दूसरी भी लैंग्वेज हो जहाँ पर वो ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पे अपनाई गई हो। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है हिंदी को लेकर वो आपको बहुत अच्छे से कवर हो गया होगा। बहुत सारी चीज़ों को मैंने इसके अंदर टच करने की कोशिश की है, तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई हैं। समझ में आई तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। और फिर से मैं पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके कोई भी डाउट हैं तो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर आप अपने डाउट लिखिए, मैं आपको उनका रिप्लाई जरूर करूँगा। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.